वेलकम को इस फटिफ़वर प्रेड़पॉम्ग की आप सभी ठीक होंगे सुरक्षित होंगे सेफ होंगे अपना ध्षान रखने होंगे अपनी फ्राम्री का ध्यान है कई सारे लोग यह मैंने से क्वेश्चन पूछ रहे थे कि इंटर्विव होने वाला है कई अलग अलग अल अलग अलग CSR लाबरेट्री के लिए PhD जो इंटर्व्यू है और कई जगों पे रिटेन इग्जामनेशन भी होगे डिपेंडिंग की ओन आइटी जगों का क्राइटेरिया क्या है कई जगों पे अगर आप गीट की थ्रूँ अप्लाई करते हैं तो रिटेन एक्जाम के लिए पूछा जाता है और अगर आप CSR के थ्रूँ अप्लाई करते हैं तो डारेक इंटर्व्यू भी लेते हैं जैसे आईटे भी हो आईटी देली और बहुत भी अलग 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 ची पूछ देंगे इसका कोई पैटर्ण नहीं होता किसी भी इंटर्व्यूर को यह याद दी रहता कि एक साल पहले उसने क्या कुछा था यह सिर्फ और सिर्फ आप लोग एक क्याते अलग इल्यूजन में जा रहें अलग जोन में जा रहें जिससे आपका कोई बेनिफिट होन पर नाम देखे कि कि लिया जा रहा है अकर अगर फ़सेस एंजिनींग है और लूट जी काल साइंसे है तो डीपार्मिन में डीपार्मिन किस फिल्ड में काम कर रहे हैं वो किस एलिया के स्पेसल आजिसर में पीजडी कर चुके हैं जैसे आपको यह आइडिया लगेगा कि उस डिपार्टमेंट में कोर क्या चलता है और जो रिटन एक्जाम होगा उन्हीं के बेसिस पर आपको लिया जाएगा और कुछ बेसिक चीजे जो कि मैं पहले भी बता चुका हूँ जैसे बायो केमिस्ट्री एंजाइन काइनेटेक्स प्रोटीन केमिस्ट्री टेक्नीक्स मॉलिक्लर बालोजी सेल बालोजी यह कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो हर एक रिटेन एक्जाम से लेके इंटर्व्यू तक पूछे जाएंगे चाहे आप कहीं पर भी अप्यर हो रहे हैं इसके अलागा कुछ स्पेसिपिक चीजें वो डिपार्टमेंट के उपर डिपेंड करते ही कि वो डिपार्टमेंट जो है वो किस कह सकते प्रोफेसर मनलब किस फ्रेम पर है वो बायोजिकल साइंस पर कैंस सरदीस पर कहा पर किस करते हैं अब कोई कहनु पालोजी का जो डिपार्टमेंट होगा वह थोड़ी आपसे पूछेगा कि रियक्टर में जो है कौन सा इंपेलर किस तरीके का काम करता है जुई सी बात है कि ये बायोक्रिकल इंजिनिन या फिने संट जब आशी कोश्टा स सब्सक्राइब कोई भी इंटर्व्यू का किसी बींटर्व्यू का किसी बीकॉलज की इंटर्व्यू का कोई स्पेस्फिक पैटर्ड नहीं होता है दो तीन चीजे एजस्टिप के तौर पहली चीज की अगर अपने मसी में कोई डिजर्टेशन कोई थिसिस करी है तो वेलेंड गुड है उसको जरूर पढ़ लेना कि आपने क्या किया था कौन को से टेखनीक यूज करी थी और क्यूं यूज करी थी उसके बाद जिस भी डिप टेखनीक में कुछ बेसिक टेखनीक का प्रिंसिपल और अप्लिकीसन आपको पता होना चीए कि जैसे SDS पेज का यूज क्यों करते हैं एलेक्ट्रोफोरेसिस क्या है क्रमेटोग्राफी क्या है माइक्रोस्कोपी क्या है आप कौन को से टेकनीक किसलिए यूज करते हैं वो प्रिंसिपल आपको पता होना चीए क्योंकि अल्मूस्ट हर जगह भी वो पूझा जाता है इन सब के अलावा जो है अपने बेसिक स्पे स्टिक करिए आपका बेसिक क्या है आपका बेसिक है कि आप जो पढ़े हुए है बालो जी लाइफ साइन्स उनको रिवाइस करके जा अपने बेसिक स्टिके रहेंगे डेफनेटली आप अच्छा करके आएंगे लेकिन आप जितना घबढ़ाहट में जितना हर्बढ़ाहट में जितना ओपीडियन के हिसाप से चलेंगे उतना आपका नुक्सान होगा यह कुछ बेसिक टिप्स रेटेन और इंटर्व्यू के ले डिफरेंट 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 आपके के लिए सो अगर यह वीडियो अच्छा लगा है तो अब कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा पही सारे लोग अब यह पूछेंगे कि हमारे MSC में थिसिस नहीं है तो क्या करें कुछ दिक्कत नहीं है जैसा है जो है क्राइड कि मुझे किस IIT में जाना किस में जीना कि CSI में जाना है कि समें किस में नहीं जाना सो ? जस्ट गू को? और गिवर यह Sugar बेस अल्ड यह बेस्ट र्यू गरिंदेल इंटेली इंघ्सामिश सार इंबेस इंदेल एं आ डाभाल गूस थे स्टूटेग से के और